नमस्कार। आज हम मीरा की बेहद प्रसिद्ध एक रचना पढ़ेंगे, हेरी मैं तो दर्द दीवानी। मीरा को कृष्ण के प्रेम में दीवाना तो संसार ने करार ही दिया था, मीरा स्वयं को भी प्रेम में दीवाना सिद्ध करती हैं। आइए, मैं डॉक्टर ईतू सिंह आपका अपने चैनल अर्थात में स्वागत करती हूँ, जिसके माध्यम से मैं अपने स्नातक विद्यार्थियों के समक्ष साहित्य के अर्थ को उद्घाटित करती हूँ। तो चलें, सबसे पहले हम कविता का पाठ करते हैं। हेरी मैं तो दर्द दीवानी, मेरो दर्द न जाने कोई, घायल की गति घायल जाने कीजण लाई होई, जौहर की गति जौहर जाने कीजण जौहर होई, सूली ऊपर सेज हमारी सोवणा किस विध होई, गगन मंडल पे सेज पिया की किस विध मिलना होई, दर्द की मारी बन बन डोलूं वैद मिलिया नहीं कोई, मीरा की प्रभु पीर मिटेगी जद वैद संवलिया होई। यह कविता बार बार विद्यार्थियों के समक्ष आती है और मीरा की पूरी पीड़ा को अभिव्यक्त करने वाली बहुचर्चित कविता में से एक है और इसका गायन भी बहुत सुंदर ढंग से किया जाता है। आइए हम एक एक करके इस कविता की व्याख्या पढ़ते हैं। मीरा की कविताओं की विशिष्टता है कि उसमें उन्होंने अपनी पीड़ा के साथ स्त्री की पीड़ा का भी वर्णन किया है। उसका दर्द कोई भी नहीं समझता, यहाँ तक कि उसके मन के भीतर के जो द्वंद्व हैं उसकी अभिव्यक्ति की स्वच्छंदता भी स्त्री को नहीं होती। मीरा ने मध्य युग में जब अपने मन की बात कहनी चाहिए तो समाज ने उसका विरोध किया और उसे पागल तक करार दिया और संसार और ने उसे बार-बार कुल का नाश करने वाली सिद्ध किया। मीरा ने अपने ऊपर लगे आरोपों को सहजता से स्वीकार किया और यह माना कि हाँ, मैं पागल हूँ, दीवानी हूँ, लेकिन मैं इस कृष्ण के प्रेम में दीवानी हूँ और मैं किसी भी शर्त पर उसके प्रेम को त्याग नहीं सकती और नहीं अपनी अभिव्यक्ति करने की आज़ादी का त्याग कर सकती हूँ।
मीरा ने सबसे बड़ी समस्या यही कही है कि मेरी पीड़ा को समझने वाला इस संसार में कोई अन्य नहीं है। जहाँ भक्ति काल के पुरुष भक्तों को अपनी अभिव्यक्ति की पूर्ण आज़ादी थी, वह वह ही मीरा जैसे कवित्रियों को अपनी बात कहने तक की आज़ादी नहीं थी। स्वयं को ईश्वर के समक्ष समर्पित करने की आज़ादी नहीं थी। लोगों के बीच भजन गाने की आज़ादी नहीं थी। मीरा ने वो सारी आज़ादी लड़कर हासिल की थी। वो कहती हैं, हेरी मैं तो दर्द दीवानी, दर्द न जाने मेरो कोई। हे मैं, हे सखी या अपने भक्त साथियों को संबोधित करते हुए मीरा कहती हैं कि मैं तो दर्द में दीवानी हूँ। मेरा दर्द कई प्रकार से समाज ने उसे व्याख्यायित किया है, लेकिन मेरी पीड़ा कृष्ण के प्रति मेरे प्रेम की अभिव्यक्ति न करने देने की पीड़ा है। मैं कृष्ण के प्रेम में दीवानी हूँ। दर्द न जाने मेरो कोई, मेरी पीड़ा को कोई भी नहीं समझ सकता। यदि कोई समझता तो कभी भी मेरी इस तरह से सामाजिक रूप से निंदा नहीं होती। घायल की गति घायल जाने कीजन लाई हो। मीरा उदाहरणों से अपनी बात स्पष्ट करती हैं। वो कहती हैं कि जो घायल व्यक्ति होगा वही घायल की गति को जान सकता है। कीजन लाई हो, जिसको कभी लगी ही नहीं हो, वो भला घायल की गति को कैसे जानेगा। जिसने कभी कृष्ण के प्रति समर्पण ही न किया हो, जिसके मन में प्रेम का भाव ही उदित न हुआ हो, वह मेरे प्रेम का अनुमान भी कैसे लगा सकता है। आगे उदाहरण से कहती हैं, जौहर की गति जौहरी जाने, कीजण जौहर हुए। मीरा यहाँ पर कहती हैं कि जिस प्रकार जवाहर या कीमती पत्थर की पहचान जौहरी के पास होती है, उसी प्रकार दूसरे जिनको जौहर जवाहरात की पहचान नहीं है उनके लिए वह पत्थर है, लेकिन जौहरी उसे हीरा जानता है और उसकी कीमत आंक सकता है। उसी प्रकार संसार नहीं समझता कि कृष्ण भक्ति कितनी बड़ी उपलब्धि है, वह उसे सामान्य से उपलब्धियों से भी छोटा मानता है। तो कहते हैं कि जैसे जवाहर की परख एक जौहरी कर सकता है, सामान्य व्यक्ति कोई नहीं, वैसे ही मेरी भक्ति की परख भी कोई अच्छा महान पहुंचा हुआ भक्त ही कर सकता है। आगे की पंक्तियों में मीरा कहती हैं कि इस संसार में मेरे लिए रहना अत्यंत कष्ट साध्य है। क्यों? क्योंकि मेरे लिए संसार कांटों की सेज है, सूली ऊपर सेज हमारी, सोवणा किस विध होए। मेरा जीवन कांटों की सेज है। एक ऐसी सूली पर मुझे सोना पड़ रहा है जो लगातार मुझे पीड़ित करता है। भला मैं इस पर निश्चिंत होकर कैसे सो सकती हूँ? मीरा को सांसारिकता से कोई भी, मीरा को सांसारिकता में किसी प्रकार की कोई रुचि न थी। वह उनके लिए कष्ट का कारक थी। वह भक्ति के अतिरिक्त कहीं भी सुख प्राप्त नहीं करती थी। इसलिए जिन सांसारिक नियमों, बंधनों में रहने की बात समाज कहता था, वो उनके लिए कांटे की सेज जैसे थी और उस पर सुख के साथ भला कोई कैसे सो सकता था। तो कहती हैं, सूली ऊपर सेज हमारी, किस विध सोना हुए। दूसरी ओर जिसकी आराधना वो कर रही हैं, जिसे वो प्राप्त करना चाहती है, वो कहीं दूर है, जहाँ तक पहुँचना संभव नहीं लगता। गगन मंडल पे सेज पिया के किस भी दिन मिलना हुए। और कहती हैं, मेरे प्रिय कृष्ण की सेज आकाश में कही है, अनंत में कही है, जहाँ तक मैं पहुँच नहीं पाती हूँ और मेरा मिलना संभव नहीं होता है। किस विध मिलना हो, किस प्रकार, किस विधि से उससे मिलना हो सकता है। यहाँ मीरा संसार के नियमों के प्रति अपनी वितृष्णा को, अपने वास्तविक कष्ट को व्यक्त करती हैं और अपना लक्ष्य सिर्फ और सिर्फ कृष्ण तक पहुँचने को बताती हैं। आगे की पंक्तियों में मीरा कहती हैं, दर्द की मारी बन बन डोलूं, बैद मिलिया नहीं कोरे। मीरा रूपकों में बात करती हैं। वो कहती हैं कि जिस तरह कोई रोगी व्यक्ति दर्द में होता है, पीड़ा में होता है, तो वह वैद्य की तलाश करता है। मेरा कष्ट जो है वह भी एक प्रकार का रोग है। मैं कृष्ण के वियोग के पीड़ा में बन बन डोल रही हूँ, जंगल जंगल घूम रही हूँ, कहाँ मुझे कृष्ण मिलेंगे, लेकिन कहीं भी मुझे कोई ऐसा वैद्य नहीं मिला जो मेरी इस पीड़ा का हरण कर सके, मेरी इस प्रेम की पीड़ा को समाप्त कर सके। वह कहती हैं, दर्द की मारी बन बन डोलूं, वैद्य मिलिया नहीं कोई। मुझे कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिला जो मुझे इस पीड़ा से मुक्त कर सके। और अंततः मीरा को लगता है, मीरा की प्रभु पीर मिटेगी जब वैद्य संवलिया हुए, कि मुझे पता है कि मेरी पीड़ा तभी मिटेगी जद मतलब जब वैद्य संवलिया हुए, सांवलिया अर्थात कृष्ण। मुझे ये पता है कि मेरी सारी पीड़ाओं का हरण या सारी पीड़ाओं का उपाय या निदान सिर्फ और सिर्फ कृष्ण की भक्ति है, कृष्ण है, उसके अतिरिक्त मेरी पीड़ा का कहीं कोई निदान नहीं है। तो यहाँ मीरा ने अपनी पूरी कविता के माध्यम से अपनी पीड़ा को तो अभिव्यक्त किया ही है और साथ ही साथ अपनी एकनिष्ठ भक्ति के माध्यम से यह सिद्ध कर दिया है कि कृष्ण के अतिरिक्त मेरी पीड़ाओं का समाधान करने वाला, मुझे मुक्ति देने वाला और कोई नहीं है।
आइए हम इस कविता की कुछ विशेष बातों को पढ़ते हैं। मीरा कृष्ण की अनन्य भक्त थी, वे अपना सर्वस्व कृष्ण को अर्पित कर चुकी थी और सांसारिकता के प्रति उनके अंदर कोई भी मोह नहीं था। मीरा कृष्ण के विरह में अपनी विशिष्ट पीड़ा का बयान करती हैं, जिसे समझने की क्षमता केवल कृष्ण भक्त में ही है, अतः कोई भी उनकी पीड़ा को समझता नहीं है। कृष्ण की भक्ति में वे एक निष्ठ भाव को अभिव्यक्त करते हैं। बहुत सारी कविताओं में उन्होंने ये बात कही है, मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। यहाँ पर भी हम देखते हैं कि माधुर्य भाव की भक्ति है। मीरा के समस्त पद गेय हैं और यह पद भी बहुत सुंदर ढंग से सुंदर रागों में गाया जाता है। इसके अंतर्गत श्रृंगार का रस है, श्रृंगार का विप्रलंब श्रृंगार। भाषा राजस्थानी है। अलंकार अगर आप देखेंगे दृष्टांत अलंकार है, वह उदाहरण दे देकर बताती हैं कि घायल की पीड़ा घायल समझता है, जौहर की जवाहर की पहचान जौहरी कर सकता है। इस कविता में मुहावरों का बड़ा सुंदर प्रयोग मीरा ने किया है। अगर तुलनीय में देखें तो जायसी और कबीर ने भी इस तरह की पंक्तियां लिखी हैं। जायसी कहते हैं, तासों दुख कहियो को वीरा, जेहि सुन कार करी लागा पर पीरा। कि हे उसे जाकर भाई मेरा दुख कहना जो दूसरे की पीड़ा को समझ सके। पर पीर को समझने वाले बहुत कम लोग होते हैं संसार में। कबीर भी कहते हैं, राम भगति अनियाले तीर, जेहि लगे जेहि लागे सो जाने पीर। कि राम की भक्ति ऐसी अनियाली तीर है जिसे लगती है वही जानता है, क्योंकि तन में ही खोजो चोट न पाओ, ओखद मूरी कहाँ घसिलाओ। शरीर में चोट खोजने पर उसकी चोट भी नहीं दिखती, अर्थात संसार के समक्ष उसे प्रदर्शित भी नहीं किया जा सकता। तो जैसे कबीर ने और जायसी ने इस पीड़ा का बयान किया है, उसी तरह मीरा ने भी अपनी इस कविता में अपनी उस गहन पीड़ा का बयान किया है जिसको समझने की क्षमता किसी में भी नहीं है। इस तरह इस कविता की व्याख्या यहाँ समाप्त होती है। धन्यवाद।